बॉलेवुट के सदाभार एक्टर रिशी कपूर अमेरिका में पिछले 5 महीनों से अपनी बिमारी का इलाज करा रही है। अब खबर है कि वे मार्च के अंत में भारत वापस आ सकते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार रिशी कपूर के करीबी के हवाले से अपनी रिपोर्ट में इस बात की जानकारी दी है। करीबी के मुताबित उनकी वट्सेप पर रिशी कपूर से बात हुई थी। रिशी कपूर अपने लाच की वज़े से पिछले पांच महीनों से नियुयोक में है। तमाम बॉलिवुड सालिप्स ने वहां जाकर रिशी से मुलाकात भी की थी। इलाच की वज़े से मां की निदर होने के बाद भी आक्टर मुंबई वापस नहीं आ पाए थे। बताते चलेगी पिछले महीनेर फरवरी में आमिर खान रिशी कपूर और नीतु कपूर से मुलाकात करने पहुचे थे। नीतु ने मुलाकात की तस्वीरों को इंस्ट्रग्राम पर शियर किया था। इस दोरान उनकी बॉंडिंग देखने लायक थी। इससे पहले देखगा जनुपाम खेर प्रयांका चोप्रा सुनाली बिंदुरे भी रिशी कपूर से न्यूयॉक में मलने पहुची थी। अलाकि रिशी कपूर उनके परिवार ने अभी तक बिमारी कौन सी है इस बात की पूस्टी नहीं की है। जब से रिशी कपूर का ट्रीटमेंट शुरू हुआ है नीतु कपूर उनके साथ न्यूयॉक में ही है। समय समय पर रंबीर कपूर भी पिता से मलने जाते हैं। इस वीडियो में इतना ही मैं योगिता शर्म अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमारे पेज को लाइक कीजी। अगर ये वीडियो आप यूटूब पर देख रहें तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। लाइब सक्क्राइब करना भर के अगर उना ना रहें तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भी छल्रेब करना भ करना है